तो स्टूडेंट आज मैं जो बताने जा रहा हूँ वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो आप लोगों को चैप्टर नंबर वन में पढ़ना है। तो चैप्टर नंबर वन में कितना कुछ समझना है, मेन मेजर पॉइंट जो आप लोगों को समझने हैं वो मैं आज बता देता हूँ, आप लोग इसको जरूर अपनी कॉपी में जरूर लिखें। तो चैप्टर नेम तो आप लोग समझ गए होंगे, रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म सबसे पहला ही चैप्टर है। मेजर पॉइंट जो आप लोगों को लिखने हैं, समझने हैं, इसी को आप लोगों को अच्छे से समझ लेना है क्योंकि चैप्टर पूरा और पूरा चैप्टर इसी पर बेस्ड है। तो बताने जा रहा हूँ, हर एक पॉइंट को मैं अच्छे से समझा रहा हूँ, आप लोग अच्छे से समझते चलिएगा। जैसे कि यहाँ लिखा the period from birth to natural death, मतलब यहाँ पर कोई चीज़ बर्थ है और नेचुरल डेथ की तरफ चलती है ऑफ एन ऑर्गेनिज्म, ये रिप्रेजेंट करती है इट्स लाइफ स्पैन को। मतलब हर एक जीव का एक जीवन काल होता है, उसी को यहाँ पर बोलते हैं लाइफ स्पैन। ठीक है, reproduction is the biological process, एक बायोलॉजिकल प्रोसेस होती है reproduction, in which an organism gives rise to young ones, similarly अपने ही जैसे यंग वन को पैदा करने की क्षमता रखते हैं, इसी को बोलते हैं रिप्रोडक्शन। क्लियर समझ में आ गया? रिप्रोडक्शन बेसिकली कितने तरह के होते हैं? दो तरह के होते हैं, आसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और दूसरा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो आसेक्सुअल का मतलब यहाँ पर आ लगा है, इसका मतलब एब्सेंट ऑफ सेक्सेस, मतलब मेल और फीमेल की कोई भी रिक्वायरमेंट इसमें नहीं होती। तो asexual reproduction when offspring is produced by a single parent with और without involvement of gamete formation, मतलब यहाँ पर गैमीट फॉर्मेशन की कोई भी बात समझाई नहीं जाएगी। यहाँ पर सिंपल आप लोगों को दिमाग में ये रखना है कि कोई भी ऑफ ऑफ स्प्रिंग अगर प्रोड्यूस होगा सिंगल पेरेंट के द्वारा, ठीक है, विद और without involving of gamete formation, बिना गैमीट फॉर्मेशन के यहाँ पर ऑफ स्प्रिंग तैयार होते हैं। जबकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में when two parents opposite sex का मतलब यहाँ मेल होगा दूसरा फीमेल होगा, पार्टिसिपेट करने इन द रिप्रोडक्टिव प्रोसेस, एक प्रोसेस होती है, and also involve fusion of male and female gamete. तो यहाँ पर फ्यूजन होता है मेल गैमेट के साथ, दूसरा फीमेल गैमेट के साथ, बस यहीं पर फ्यूजन ही यहाँ पर it is called sexual reproduction. तो अब बात कर लेते हैं क्लोन क्या होता है। कभी कभी बात करते हैं क्लोन, तो मॉर्फोलॉजिकली सिमिलरली जो होते हैं एंड जेनेटिकली, तो यहाँ पर हम लोग बात कर रहे थे क्लोन की। क्लोन मतलब morphologically and genetically similar offspring होते हैं और बेसिकली ये तैयार कर दे, करे, करे जाते हैं असेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रोसेस के द्वारा। ठीक है, असेक्सुअली का मतलब यहाँ पर ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस होते हैं बाय सिंगल पेरेंट के द्वारा, अपने ही जैसे संतान उत्पन्न करने की क्षमता रखते हैं, तो उसे हम क्लोज क्लोन भी कहते हैं। अब टाइप ऑफ असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के प्रकार देख लेते हैं कितने होते हैं। बाइनरी होता है, मल्टीपल होता है, बडिंग होता है, स्पोरुलेशन होता है, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन होता है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। इसको अच्छे से आप लोगों को समझना है। वैसे तो ये क्लास टेंथ में आप लोगों ने काफ़ी कुछ समझा होगा, फिर भी मैं समझा देता हूँ। बाइनरी फिजन, तो बाइनरी नाम से लग रहा है बाई मतलब टू, तो फिजन यहाँ पर दो भागों में बटना ही बाइनरी फिजन कहलाता है। In this method the parent body divides into two which are genetically identical होते हैं, that is amoeba हो गया, पैरामीशियम हो गया, यूग्लिना हो गया। तो ये सारे एग्जाम्पल जो लिखे हैं वो बाइनरी फिजन के लिखे हैं, इसको अच्छे से दिमाग में आप लोग जरूर रखें। सेकंड है मल्टीपल फिजन, नाम से लग रहा है फिजन दो प्रकार के होते हैं, बाइनरी और multiple fission. In this method one parent body divides होती है इनटू मैनी डॉटर ऑर्गेनिज्म एग्जाम्पल में आप लोगों को प्लाज्मोडियम लिखना है, प्लाज्मोडियम मल्टीपल फिजन का एक एग्जाम्पल है। तीसरा जो टाइप है वो बडिंग है, नाम से लग रहा है बड तैयार होती है, एक ऑर्गेनिज्म होता है जिसमें बड निकल आती है साइड से। तो स्मॉल प्रोजेक्शंस, आउटग्रोथ जिसको बोलते हैं, bud is form on parent body which separate होती, बाद में अलग हो जाती है एंड फॉर्म न्यू ऑर्गेनिज्म, और नया ऑर्गेनिज्म तैयार हो जाता है। दो एग्जाम्पल आपको दिमाग में बैठाने, यीस्ट है और साथ में हाइड्रा है। चौथा जो टाइप है वो स्पोरुलेशन होता है, नाम से लग रहा है स्पोर फॉर्मेशन, बेसिकली इसका नाम हो सकता है, तो बिल्कुल सही है, स्पोर फॉर्मेशन ही इसका नाम है दूसरा। तो plant produces spore for asexual reproduction, तो प्लांट जो है वो प्रोड्यूस करते हैं स्पोर फॉर आसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा। और स्पोर आर मेन, मेनली जो होते हैं मेनी टाइप्स के हो सकते हैं, जू स्पोर्स हो सकते हैं, एप्लानोस्पोर हो सकते हैं, हाइपोनोस्पोर्स हो सकते हैं, कोनिडिया हो सकते हैं और क्लेमाइडोस्पोर्स हो सकते हैं। ये सारे स्पोर्स के टाइप्स होते हैं, आप लोग चाहें तो इसको याद कर सकते हैं। बेसिकली स्पोरुलेशन एक प्रोसेस होती है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन की जिसमें स्पोर बनते हैं। आखिरी जो इंपॉर्टेंट है, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो समझना है आप लोगों को, vegetative reproduction. In this reproduction new individual arises होता है, निकलता है from any vegetative part of the plant. तो vegetative part of the plant क्या होते हैं? रूट होता है, स्टेम होता है, लीफ होता है and possesses exactly the same characteristics as the parent have. तो बिल्कुल पेरेंट जैसी ही क्वालिटी होती है उनके पास। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन इज बेसिकली दो तरह के होते हैं, नेचुरल होता है, आर्टिफिशियल होता है। तो नेचुरल में बाय रूट्स होता है, बाय स्टेम होता है, बाय लीव्स होता है। इन तीनों के एग्जाम्पल आप लोगों को अपने दिमाग में रखने हैं। बाय रूट से sweet potato and dahlia, these are common example of by root. By stem में ginger and potato, these are the common example. By leaves में ब्रायोफिलम एंड बिग्नोनिया, ये आप लोगों को दिमाग में अच्छे से तैयार करके रख लेना। ये एग्जाम्पल कई बार बोर्ड के एग्जाम में पूछे भी गए हैं। आर्टिफिशियल वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन या प्रोपोगेशन दोनों ही एक बात होती है, तो ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। कटिंग हो गया, बडिंग हो गया, ग्राफ्टिंग हो गया, लेयरिंग हो गया। तो कटिंग क्या होता है? It is a process by which piece of stem is cut. तो एक पीस काट लिया जाता है पौधे से और वन मोर बड्स के द्वारा, और cutting is planted in the moist soil in a vertical और इंक्लाइंड पोजीशन। और तिरछे नुमा जो निकाला जाता है भाग, उसी में दूसरे पौधे का तिरछा नुमा भाग लगा दिया जाता है, इसको बोलते हैं कटिंग प्रोसेस। बडिंग नाम से लग रहा है, in this case a single bud together with the some living tissue is grafted, और उसी टिश्यू से ही ग्राफ्ट कर दिया जाता है, उगा दिया जाता है। ये हो गया। अब बात करते हैं ग्राफ्टिंग की। तो it is a process by attaching a cutting from one plant to the rooted stem of another. तो यहाँ पर कोई पौधा जो निकलता है जिसकी स्टेम बाहर निकल रही होती है, उसको क्या करते हैं, स्टेम को ही नीचे नीचे जो है मिट्टी के अंदर वो दबा देते हैं, जिससे क्या होता है, नया ब्रांच तैयार हो जाता है। चौथा है लेयरिंग। तो नाम से लग रहा है लेयर बनाते हैं। Layering is done by the bending the branch of the ground. ये बिल्कुल उसी तरह से, तो bending the branch of the ground to the ground covering the medium proportion of it below the soil. तो सॉइल के अंदर ही उसी पार्ट ऑफ द प्लांट को क्या करते हैं, दबा देते हैं, जिससे एक नया पौधा तैयार होने लगता है।
अब बात करते हैं यूजेस ऑफ वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। तो यूजेस क्या है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के या प्रोपोर्शन के? The plants which do not produce viable seeds are propagated by this method. तो जो plants which do not produce viable seed नहीं उगा पाते उनके लिए ये प्रोसेस तैयार की गई है। Plant are exactly like parent के बिल्कुल जैसे होते हैं, बिल्कुल हूबहू होते हैं। It helps to पर perpetuate particular form of plant, बिल्कुल परसुएट होते हैं, बिल्कुल सिमिलर होते हैं, एक ही जैसे दिखने वाले होते हैं, एक ही क्वालिटी होती है उनकी। और डिसएडवांटेजेस भी इसके होते हैं, इसको भी समझ लेते हैं। There is no certainly certainly of production, there is no certainly of production, the process of hybridization can not be exploited. तो हाइब्रिडाइजेशन प्रोसेस को नहीं आगे बढ़ाया जा सकता क्योंकि ये जो प्रोसेस होती है आसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की होती है, इसमें पेरेंट बिल्कुल अपने ही जैसे ही क्षमता रखने, उत्पन्न करने की क्षमता रखते हैं। अब जो बात करने वाले हैं वो सबसे important parts of this chapter है sexual reproduction. It involves formation of offspring after fusion of male and female gametes either by the same individual और by the different individual of the opposite sex. तो मेल और फीमेल की यहाँ पर रिक्वायरमेंट होती है, तो ये जरूरी चीज़ है जो आपको सीखनी थी। It involves the formation of the offspring after fusion of male gamete and female gamete either by the same individual और by the different individual of the opposite sex. तो इसमें इन्वॉल्वेशन किसका होता है? ऑफ स्प्रिंग का इन्वॉल्वेशन जब होता है तो इसमें फ्यूजन होना चाहिए, ध्यान रखिएगा मेल गैमेट के साथ फीमेल गैमेट जरूर फ्यूज होगा तभी जाके यहाँ पर नया इंडिविजुअल तैयार होगा। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट की जो आपके कोर्स में है। जुवेनाइल स्टेज और वेजिटेटिव फेज इन प्लांट में क्या होता है, इसको क्या कहते हैं, कैसे डिनोट करते हैं। तो all organism have to reach certain stages of the growth, मतलब कोई ना कोई अगर जीव है वो उसकी एक लिमिटेड ग्रोथ होती है। तो यहाँ जुवेनाइल स्टेज की ही बात की जा रही है, maturity in their life before they can reproduce sexually, मतलब एक समय तक सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। This period is called juvenile phase. In plant it is called vegetative phase. Clear हो गया, प्लांट में वेजिटेटिव फेज है जबकि एनिमल्स में ये क्या है, जुवेनाइल स्टेज। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं इवेंट्स इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। इवेंट्स क्या होते हैं, तो पहला है प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट्स, और इसी में ही आप लोगों को गैमेटोजेनेसिस पढ़ना है। गैमेटोजेनेसिस अपने आप में ही most important part of this chapter है। तो process of formation of male and female gamete को बोलते हैं गैमेटोजेनेसिस। तो मेल गैमेट का बनना ध्यान रखिएगा और फीमेल गैमेट का बनना ही गैमेटोजेनेसिस एक प्रोसेस कहलाती है। अब यहाँ पर तीसरा टर्म्स जो रखा गया है होमोगैमेट्स एंड आइसोगैमेट्स क्या होते हैं, नाम से लग रहा है होमो, होमो मतलब सिमिलर, आइसो, यहाँ पर आइसोगैमेट्स की बात हो रही है। तो गैमेट्स सिमिलर इन अपीयरेंस, बिल्कुल सिमिलर होते हैं दिखने में। हेट्रोगैमेट्स मतलब मॉर्फोलॉजिकली डिसिमिलर होते हैं, इसलिए यहाँ पर हेट्रो शब्द आया। तो होमोगैमेट और हेट्रोगैमेट्स में अंतर क्या है, एक सिमिलर होते हैं, मॉर्फोलॉजी डिसिमिलर होते हैं। होमोथैलिक एंड मोनोसियस क्या होते हैं, तो मोनोसियस का मतलब हो गया बाइसेक्सुअल कंडीशन यहाँ पर कह सकते हैं। हेट्रोथैलिक एंड डायोसिस मतलब यूनिसेक्सुअल कंडीशन हो गई। और हर्माफ्रोडाइट का मतलब ही होता है बाइसेक्सुअल। इसका मतलब आप लोगों ने जब पढ़ा था अर्थवॉर्म तो आप लोगों ने अच्छे से ध्यान दिया था कि अर्थवॉर्म को हम लोग क्या बोलते हैं, हर्माफ्रोडाइट एनिमल बोलते हैं। अब बात करते हैं मायोटिक डिवीजन। तो meiotic division takes place during the gamete formation, so they are haploid होते हैं, इस वजह से हमको इसको समझना अच्छे से। तो गैमेट किस प्रकार से ट्रांसफर होते हैं, in a majority of the organism male gamete is motile होते हैं।
And female gamete is stationary होते हैं। तो मोटाइल का मतलब जो चलने में सक्षम हो पाए, स्टेशनरी मतलब ऑब्जेक्ट ऐसा जो स्थिर हो। Water is the medium through which gamete transfer takes place, और वाटर एक मीडियम होता है जिसमें गैमेट का ट्रांसफर ट्रांसफर होता है। In higher plants pollination facilities, pollination facility facilitates transfer of pollen grains to the stigma. तो यहाँ पर पॉलिनेशन फैसिलिटेट्स होता है, ट्रांसफर करने के लिए सक्षम होता है पॉलन ग्रेन्स को टू द स्टिग्मा में। तो ये प्रोसेस होती है पॉलिनेशन जिसमें transfer of pollen grains into the stigma, ये आप लोगों ने पढ़ा था क्लास टेंथ में, ये आपको लोग याद भी होगा। उसके बाद बात करते हैं हम लोग किसकी, फर्टिलाइजेशन की। तो fusion of male gamete and female gamete, जिसको सिनगैमी भी हम लोग बोलते हैं, result in the formation of diploid zygote. तो अभी तक कैसे थे, हैप्लॉइड जाइगोट थे, लेकिन आप कैसे हैं, डिप्लॉइड हैं, क्योंकि एक मेल गैमेट से आया, एक फीमेल गैमेट से आया, तो ये क्या हो गया, डिप्लॉइड हो गया। अब पार्थिनोजेनेसिस क्या होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म्स है, इसको आप लोगों को जरूर समझना है अच्छे से। The female gamete undergoes development to form new organism without fertilization. तो बिना फर्टिलाइजेशन के, बिना फर्टिलाइजेशन के न्यू इंडिविजुअल को तैयार करना ही एक पार्थेनोजेनेसिस प्रोसेस कहलाती है। अब हम लोग बात, बात कर लेते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन की। तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन और इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता क्या है, तो fusion of gametes outside the body of the organism, तो उसको बोलते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। अगर फ्यूजन हो रहा है गैमेट्स के अंदर inside the body of the organism, तो उसको बोलते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन। तीसरा है पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स क्या होते हैं, जिसमें आप लोगों को जाइगोट पढ़ना है, तो देख लेते हैं। Zygote is a diploid structure होते हैं which in a vital link that ensures continuity species between organism of one generation and the next. तो ये एक जाइगोट क्या होता है, एक जनरेशन दूसरे जनरेशन तक पहुंचने वाले जो पार्ट्स होते हैं। एम्ब्रियोजेनेसिस क्या होता है, the process of development of embryo from the zygote. Zygote से एम्ब्रियो बनने की जो प्रोसेस होती है उसको बोलते हैं एम्ब्रियोजेनेसिस। तो zygote undergoes cell division and cell differentiation, इसके बाद ही बनता है। अब हम लोग बात करते हैं ओवीपेरस क्या होते हैं, विविपेरस एनिमल्स क्या होते हैं। तो ओवीपेरस नाम से लग रहा है, ओवीपेरस मतलब अंडे देने वाले ऑर्गेनिज्म ही कहलाते हैं ओवीपेरस। तो development of zygote takes place outside the body of the female, तो उसको बोलते हैं ओवीपेरस एनिमल। विविपेरस मतलब development of the zygote takes place inside the body of the female parent. In flowering plant after fertilization the zygote developed into the embryo, ovule develop into the seed and fruit develops in a thick wall, जिसको हम लोग पेरिकार्प बोलते हैं। तो ये बात थी ओवीपेरस और विविपेरस एनिमल्स की। तो उम्मीद करता हूँ ये सारे टर्म्स जो आप लोगों को इस चैप्टर में अच्छे से समझने हैं, इसी को और आगे मैं एक्सप्लेन करूंगा। बेसिक एक्सप्लेनेशन अब होगा। बेसिकली ये जो आपके टर्म्स थे ये आप लोगों को अपनी कॉपी में लिखने हैं। आज के इस वीडियो में आप लोगों ने काफ़ी कुछ समझा, तो लाइक करिएगा वीडियो को और वीडियो शेयर जरूर करिएगा। तो कैसी लगी वीडियो ये ज़रूर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।